Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसा डिनर कि अगर आप ऑफिस से आए हों तो कई बार ऐसा होता है बिल्कुल टायर्ड होते हैं, बिल्कुल हमारा डिनर बनाने का मन नहीं होता, लेकिन मैं ये डिनर ऐसा लेकर के आई हूँ जो 20 से 25 मिनट में आपका तैयार हो जाएगा। तो आइए देखते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर लाल मसूर की दाल ले ली है जो कि सबसे जल्दी बनती है दाल। तो इस दाल को मैंने अच्छी तरह से पहले पानी से धो लिया था और अब मैंने कुकर में पानी डाल दिया है और अब मैं टू टीस्पून इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। तो ये मैंने टू टीस्पून सॉल्ट नमक ऐड कर लिया है। अब मैं इस कुकर को पकने के लिए रख दूँगी। तो मैंने ये गैस पर रख दिया है कुक होने के लिए और सिर्फ एक सीटी आने तक का वेट करना है। जैसे सीटी आने लगेगी उतने में ही इस दाल को बंद कर देना है, तो आपकी दाल तैयार हो जाएगी। और दूसरा यहाँ पर मैं इसके लिए मसाला तैयार कर लेती हूँ तड़के के लिए। तो मैंने प्याज काट लिया है और अब मैं हरी मिर्चें भी काट लेती हूँ और ये सब काट लिया। अब मैंने दूसरी तरफ ये तड़का लगाने के लिए तेल डाल दिया है फ्राई पैन में। और अभी हमारा जो मैंने दाल पकने के लिए रखी थी तो उसमें स्टीम नहीं बनी है, तो उतने में ही ये सारा काम हो रहा है, क्योंकि मुझे ये जो डिनर है वो 20 से 25 मिनट में तैयार करना है। तो अब मैंने यहाँ पे वन टीस्पून क्यूमिन सीड्स जीरा डाल दिया है और प्याज डाल दिया है। और अब आंच को मैं धीमी रखूँगी और धीमी आंच पर इसे कुक होने के लिए छोड़ दूँगी तड़के को। और दाल में अभी तक भी हमारी सीटी नहीं आई है। अब मैं यहाँ पर टमाटर काट लेती हूँ। और टमाटर काट करके मैंने रख दिए हैं। और अब मैं एक दूसरी रेसिपी तैयार कर रही हूँ, ये आम की रेसिपी है। तो इसके लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं और तीन मीडियम साइज़ के कच्चे आम ले लिए हैं, row mango. तो अब मैं इन सबको पील कर लेती हूँ। तो ये सब मैं छिलके पील कर रही हूँ। मैं दूसरी रेसिपी की तैयारी भी कर लेती हूँ साथ साथ में। तो अभी जो कुकर है उसमें जो स्टीम आ चुकी है और सीटी बजने वाली है, तो उससे पहले ही मैंने कुकर को बंद कर दिया है दाल को। और यहाँ पर मैं चावल जो है वो चढ़ा लेती हूँ। तो चावल के लिए यहाँ पर मैंने चावल अच्छी तरह से धो लिए थे पानी से और अब मैं इसे कुक होने के लिए रख दूँगी। यहाँ मैं फ्राइड राइस नहीं बना रही हूँ, फ्राइड नहीं कर रही हूँ चावल को, क्योंकि ये रात का खाना है तो मैं हल्का बना रही हूँ। तो इसलिए मैंने चावल को डायरेक्ट पानी में डाल करके हल्का सा नमक डाल करके और नींबू डाल के वैसे ही पका लूँगी।
तो मैंने चावल भी रख दिए हैं, दाल भी हमारी कुक हो गई है, मसाले के जो प्याज रखे थे मैंने पकने के लिए वो भी पक गए हैं प्रॉपरली से। अब इसमें मैं वन टीस्पून टर्मरिक हल्दी पाउडर डाल दूँगी, ये डाल दिया है, और half teaspoon red chilli powder क्योंकि उसमें हरी मिर्चें ऑलरेडी मैं ऐड करने वाली हूँ। और यहाँ पर मैंने कोरिएंडर पाउडर, जीरा पाउडर ले लिया है, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर का मिक्सचर है। बाकी मसाले अकॉर्डिंग टू आप अपने टेस्ट के ज़्यादा तीखा खाना चाहते हैं उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पर कटी हुई टमाटर डाल दूँगी और साथ में ये जो हरी मिर्चें हैं उनको भी ऐड कर दूँगी। और अब इस मसाले को मिक्स करते हुए अच्छे से और इसे फिर से मैं कुक होने के लिए रख दूँगी और टमाटर को अच्छी तरह से पकाना है। तो अब मैंने इस मसाले को रख दिया है। अब उतनी देर में मैं यहाँ पर जो मैंगो की रेसिपी, आम की रेसिपी तैयार करने वाली हूँ, तो उसके लिए मैं प्याज को इस तरह से लंबे लंबे स्लाइसेस में काट लूँगी और जो आम है उसके भी मैं इसी तरह से लंबे लंबे स्लाइसेस काटूँगी। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी है आम की और ये मेरी फेवरेट रेसिपी है। आप इसे देखिएगा कि मैं कैसे बनाई और ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है ये रेसिपी। तो जब भी कच्चे आम का सीज़न हो तो इस रेसिपी को ज़रूर इंजॉय करना चाहिए बना के। तो यहाँ पर दाल जो है वो उसकी स्टीम भी निकल चुकी है, तो इस तरह से दाल हमारी बिल्कुल कुक हो चुकी है प्रॉपरली से। और अब मैं जो आम की रेसिपी है उसके लिए तड़का तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने एक कढ़ाई में तेल डाल दिया है और अब मैंने सूखी मिर्च डाल देनी है। तो ये दो ड्राई चिलीज़ हैं जिसके मैंने छोटे छोटे पीस कर लिए हैं और इसमें डाल दिए हैं तड़के में। और अब ये जब तक काले रंग की ना हो जाए तब तक मुझे इसे फ्राई करना है। तो ये बिल्कुल अपना कलर चेंज कर चुकी है। अब मैंने यहाँ पर फेनुग्रिक सीड्स, मेथी दाना हाफ टी स्पून ले लिया है, आधा चम्मच। और ये turmeric half teaspoon turmeric powder, हल्दी पाउडर। और अब ये जो कटे हुए आम और प्याज थे उनको मैंने इसमें डाल देना है। तो ये डाल दिए हैं और अब अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो इसे आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और इसमें मैंने half teaspoon red chilli powder डाल दिया है और एक पिंच हींग डाल दिया है एसोफेटिडा। और सॉल्ट नमक है टू टीस्पून। बाकी नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप ले सकते हैं। तो इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए अब मैं ढक करके इसे मीडियम आंच पर कुक कर होने दूंगी। और यहाँ पर मसाला देख लेती हूँ जो तड़का मैंने तैयार करने के लिए रखा था। तो इसमें टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं, दाल के लिए जो तड़का रखा हुआ था।
तो आप देख सकते हैं इसमें टमाटर अच्छी तरह से अपना तेल छोड़ चुके हैं, तो इट मीन्स कि अच्छे से कुक हो चुके हैं। टमाटर कच्चे नहीं रहने चाहिए, अदरवाइज़ दाल का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो टमाटर को अच्छी तरह से पकाना बेहद ज़रूरी होता है अगर आप दाल में अच्छा सा टेस्ट चाहते हैं तो। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक उबाला आने देना है इसको। मिक्स को मिक्सर जो हमने दाल और मसाले का मिक्सचर बनाया है, और इसमें जो बाकी बची हुई दाल है उसे भी ऐड कर दूंगी, तो वो भी मैं ऐड कर रही हूँ। तो इस तरह से हमारी जो दाल है उसको भी तड़का लग चुका है और चावल है उसको भी सीटी आ चुकी है, तो चावल भी बन गए, दाल का तड़का भी लग गया है। चावल को भी सीटी आई नहीं है बट सीटी आने वाली है। तो अब मैं यहाँ पर आम को देख लेती हूँ जो मैंने मसाला तैयार किया था। तो ये देख सकते हैं आपके आम जो हैं वो फ्रेंड्स बिल्कुल से गल चुके हैं ये। अब आम जब आधे गल जाते हैं तो उसके बाद मैंने यहाँ पर फोर टीस्पून शुगर चीनी ऐड कर देनी है। और ये खट्टा मीठा टेस्ट बहुत ही डिलीशियस बनती है ये रेसिपी, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। आजकल आम का सीज़न है, कच्चे आम का। तो बस इसे अच्छी तरह से चीनी को हमें पकने देना है इसमें। जब चीनी प्रॉपरली से घुल जाएगी, पक जाएगी, और तब भी हमें इसे एक सेकंड तक पकाना है कि वो, ताकि इसका जो कलर है वो बिल्कुल अच्छे से चेंज हो जाए। और उसके बाद हमने इसमें हाफ गिलास पानी ऐड कर देना है। तो ये कर दिया है मैंने पानी ऐड। और बस इसे अब ढक्कन दे करके मैं इसमें दो मिनट के लिए बस इसे कुक होने दूंगी। और दो मिनट जब तक ये कुक हो रहा है तब तक मैं यहाँ पर सलाद काट लेती हूँ। तो चावल भी रेडी हैं, दाल भी रेडी हो गई, और ये जो मेरी आम की mango recipe थी ये भी रेडी हो गई। और अब मेरा सलाद है वो भी कट रहा है। तो इस सारे काम को बीस से पच्चीस मिनट लगे हैं टोटली। तो इस तरह से ये सलाद को भी मैं पूरा प्रॉपरली से काट लूँगी। तो दो मिनट हो चुके हैं और ये सलाद भी जो है वो प्रॉपरली से कट चुकी है। और अब मैं जो आम की रेसिपी थी इसे माढ़ी बोलते हैं, हिमाचली में इसको माढ़ी का नाम से जाना जाता है। तो ये देखिए बहुत ही डिलीशियस, सुपर डिलीशियस रेसिपी बन के तैयार होगी। इसका कलर भी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को। तो बस हमारा ये सिंपल सा ये डिनर तैयार हो गया है। तो जब भी ऑफिस से थके हुए आए हों, लंच बनाने, डिनर बनाने का मन नहीं है, तो इस तरह से हम सिंपल सा डिनर बना करके इंजॉय कर सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, मेरे ये सिंपल सा डिनर रूटीन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो मेरी इस वीडियो को LIKE करिएगा, मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो है उसे आप मिस ना कर सकें। नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। और फ्रेंड्स मुझे ये वाला डिनर आप तैयार करके बताइएगा आपको कितना टाइम लगा है, मुझे COMMENT करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये एक ऐसा डिनर है जो 20 से 25 मिनट से ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी लेने वाला नहीं है। तो thanks for watching my video.